हेलो दोस्तों आज हमारा फिर से न्यू वीडियो है कोडिंग और डिकोडिंग चेप्टर का दोस्तों ताई दोस्तों उम्हों सुरू करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेशन है कहता है यदि एस आई एर सार को पी एस पी आई पी आर लिखा जाता है तब MAN MAN को कैसे लिखा जाएगा option 1 PMANP option 2 PMPAPN option 3 NANP option 4 MPANP ठीक है यदि दोस्तों बहुत है करते हैं असानी से solve करते हैं इसे तो देखिए हैं ठीक है दोस्तों कहता है जिस प्रकार अराम से लिखते हैं दोस्तों जिस प्रकार क्या लिखा हुआ SIR Sir का P S P I के कोड किया हुआ है तो लिखते हैं जिस प्रकार SIR Sir का कोडिंग क्या है ठीक है दोस्तों कोडिंग P S P I P R ठीक है दोस्तों तो यह आपका First का हो गया ठीक है देखें ठीक है ठीक है दोस्तों तो इसमें क्या लिखा हुआ है P S P I R ठीक है तो इसको आप कोड में क्या कर सकते हैं दोस्तों देखें इसमें आपको क्या है देखें SIR Sir तो देखें कहां S तो First में पहले फर्स्ट का यहां पर एक नमबर समझी है कि इसको कोडिंग कर दिया फिर उसके बीच में यह दोसरा बार P कितना बार P यह दो और फिर यह तीसरा नमबर पर P यानि हो गया तीन ठीक है कर रहा है दोस्तों कि सॉलुशन फोर कोडिंग अंसर सॉलुशन फोर कोडिंग अंसर ठीक है तो किसका पूछ रहा दोस्तों कि किसका P MAN का पूछ रहा ठीक है दोस्तों MAN का ठीक है तो आपको क्या लिखना है देखे दोस्तों MAN का क्या लिखेंगे देखे मन का यानि कि M A N मैन अब इसका कोटिंग कर दें दोस्तों तो पहले लिखते हैं P ठीक है फिर M ठीक है फिर P फिर A फिर P और स्क्राइब N ठीक है दोस्तों दिये हो गया सकेंड का सॉल्यूशन ठीक है देखे दोस्तों इसमें कितना कोट है एक दो तीन चार इसमें भी कोट क्या है दोस्तों देखिया यह यहाँ पर एक ठीक है फिर यह देखिये P का दो यह कोट दो और यह हो गया तीन ठीक है यहाँ पर तीन तो सेम ही है दोस्तों ठीक है ताप य यह देख सकते हैं कि इसका आंसर क्या होगा तो आंसर है P, M, P, A, P, और N ठीक है यह हो गया इतना ठीक है तो solution for coding ठीक है इसका आंसर क्या है P, M, P, A, N दीक है यहां लिखी है यह अप्सान 2 is a right answer ठीक है दोस्तो बहुत ही बहतरी है दीक है दीक है दोस्तो आसा करते कि आपको समझ में आगा दोस्तो बहुत ही असान प्रोबक्स बताएगे है और इस तरका question हमेशा एक exam में पूछा जाते हैं दोस्तो और एक number हमेशा मिलते हैं नेक्स्ट रिवेन दोस्तो धन्यवाद